ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। लाइव मार्केट में यहाँ पे बासठ हज़ार दो सौ के आसपास अभी और डे हाई पे जाके ट्रेडिंग हो रहा है। लगभग लगभग 300 पॉइंट की यहाँ पे जबरदस्त बाइंग और आधा परसेंट के आसपास यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेस के ऊपर एनालिसिस करेंगे। इस साल का जो हाई निकल के आ रहा है लगभग लगभग चौसठ हज़ार के आसपास और इस आ, अभी का लेटेस्ट लो निकल के आ रहा है इकसठ हज़ार के आसपास। आ, इस रेंज में देखोगे तो आपको पता चलेगा कितने दिन से एक साइडवे ट्रेड हो रहा है। आ, सिल्वर में भी एकदम साइडवे ट्रेड हुआ है और साथ में साथ यहाँ पे गोल्ड में भी आपको साइडवे ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। ये पूरा का पूरा ड्यूरेशन देखोगे तो ऑलमोस्ट तीन महीने कंप्लीट हो चुके, सिर्फ ढाई हज़ार पॉइंट के बीच में यहाँ पे गोल्ड ट्रेड हो रहा है। तो आने वाले दिनों में जो चौंसठ हज़ार का लेवल्स निकल के आ रहा है, one of the strong resistance zone बनता है। आने वाले दिनों में इसको ब्रेकआउट करेगा तो कम से कम सत्तर हज़ार तक भी आपको गोल्ड जाते हुए देखने को मिलेगा, लेकिन उसको ब्रेक करने के लिए काफ़ी समय अभी बचा हुआ है। डाउन साइड की बात करूंगा तो इकसठ हज़ार का बहुत ही स्ट्रांग यहाँ पे एक सपोर्ट बनता है। इस लेवल पे देखोगे तो यहाँ पे एक बार टच किया था, फिर यहाँ पे एक बार टच किया, फिर यहाँ पे एक बार टच किया, फिर यहाँ पे एक बार, तो लगभग लगभग one two three four four time ऐसे हुआ जहाँ पे इसने इकसठ हज़ार के रेंज को बिल्कुल रिस्पेक्ट कर रहा है, उसको नीचे ब्रेक डाउन नहीं कर रहा है। तो आने वाले दिनों में हो सके डिमांड एकदम से कम हो जाए और मार्केट के अंदर एकदम सडनली फॉल आ जाए तो मेरे हिसाब से इकसठ हज़ार का स्ट्रांग ये जो रजिस्टर सपोर्ट जोन बनता है वो आने वाले दिनों में एक सेलिंग लेवल्स बन सकता है। तो किसी में गोल्ड के सेल के लेवल्स बनाना है तो इकसठ हज़ार के नीचे बिल्कुल आंख बंद करके सेल की पोजीशन बना सकते हो। और अप साइड में यहाँ पे तिरसठ हज़ार पाँच सौ का क्या लगा दीजिए, स्टॉप लॉस लगा दीजिए। और डाउन साइड के जो टारगेट रहेंगे वो कम से कम अट्ठावन हज़ार तक आपको सेल साइड आपको टारगेट मिलने वाले हैं। लेकिन अभी जो बाय साइड की पोजीशन है बिल्कुल उसको होल्ड करना चाहिए। अभी बाय साइड की पोजीशन एग्जिट नहीं करना चाहिए। जिस दिन इकसठ हज़ार के नीचे ट्रेड करेगा उसी दिन जो बाय की पोजीशन है उसको स्क्वायर अप कर सकते हो लॉस में या प्रॉफिट में। तब तक आपको वेट करना चाहिए। अभी जो ट्रेड हो रहा है वो डे हाई पे जाके ट्रेड हो रहा है। अच्छी खासी बाइंग आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रही है। अभी ये जो जोन बना है कम से कम ट्रेडिंग सेशन देखोगे तो आपको पता चलेगा कम से कम एक महीने का समय हो गया, बिल्कुल हज़ार पॉइंट के बीच में ही ट्रेड कर रहा है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह है इक्विटी मार्केट। इक्विटी मार्केट में अभी बुल रन चल रहा है। जब इक्विटी मार्केट में बुल रन चलता है तो कोई कमोडिटी की तरफ ध्यान नहीं देता है और commodity market बिल्कुल साइडवे ट्रेड होता रहता है। तो बिल्कुल वही देखने को मिल रहा है। आने वाले दिनों में आपको सीएमपी रेट से बिल्कुल बाय करके चलिए। शॉर्ट ड्यूरेशन पे यहाँ पे तिरसठ हज़ार का टारगेट रहेगा। चौंसठ हज़ार का लेवल ब्रेकडाउन करता है तो कम से कम सत्तर हज़ार तक भी आपको टारगेट गोल्ड में देखने को मिलेगा। लेकिन ध्यान में रखना सेलर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल इकसठ हज़ार का रहेगा और बायर्स के लिए भी इकसठ हज़ार का लेवल सपोर्ट काम करेगा स्टॉप लॉस के लिए। अभी आप सीएमपी रेट से भी बाय करके चल सकते हो। जिसके पास ऑलरेडी बाय है वो भी पोजीशन होल्ड करिए, जिसकी सेल की पोजीशन है वो मेरे हिसाब से एग्जिट कर लेना चाहिए और डाउन साइड में इकसठ हज़ार के नीचे जब ट्रेड करेगा तब आपको सेल की पोजीशन बनाना चाहिए। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में गोल्ड में। वैसे मैं गोल्ड के इंट्राडे लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ, साथ में साथ स्विंग ट्रेड का भी लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ और गोल्ड के ऊपर मैं साथ में साथ यहाँ पे आपको पता होना चाहिए डॉलर्स के भी लेवल्स मैं प्रोवाइड कराता हूँ। तो गोल्ड में अभी लाइव मार्केट में देखोगे तो आपको टू जीरो थ्री फाइव के आसपास ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे भी देखोगे तो अच्छी खासी बाइंग आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रही है। तो आने वाले दिनों में आपको गोल्ड और डॉलर में बाय करना है तो अभी भी आप सीएमपी रेट से बाय करके चल सकते हो।
तो यहाँ पे गोल्ड डॉलर में देखोगे तो टू जीरो थ्री सिक्स के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है। काफ़ी दिन बाद जो छः दिन का जो ब्रेकआउट है वो अभी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। हो सके आज के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे ब्रेकआउट नजर आया है, लेकिन 2080 का बहुत ही स्ट्रांग यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन बनता है, इसको ये ब्रेकआउट करता है तो कम से कम 100 पॉइंट के अपसाइड की रैली आपको इजीली देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो साइडवे जोन है तो बड़े टारगेट आपको तभी मिलेंगे जब यहाँ पे ब्रेकआउट होगा। अभी ये ब्रेकआउट करने में काफ़ी समय है, तब तक आप क्या करें, शॉर्ट ड्यूरेशन पे 20-20 30-30 पॉइंट की जो मूवमेंट आती है वो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, लेकिन आपको बाई साइड में बैठना है। तो 2000 के लेवल्स के नीचे जब ये ट्रेड करेगा तभी आपको सेल की पोजीशन प्रेफर करना चाहिए, तब तक आपको सेल की पोजीशन नहीं बनाना चाहिए। बाय ऑन डीपी स्ट्रैटेजी आपको बनाना चाहिए। और आने वाले दिनों में जो टारगेट रहेंगे शॉर्ट टर्म में 2080 का टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। जिसके पास ऑलरेडी बाई है बिल्कुल होल्ड करिए और स्टॉप लॉस यहाँ पे दो हज़ार डॉलर्स का लगा सकते हो। अभी जिसके पास सेल की पोजीशन है मेरे हिसाब से एग्जिट कर लेना चाहिए और 2000 के नीचे जब ट्रेड करेगा तब आप सेल की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। अभी काफ़ी दिन बाद एक बाइंग देखने को मिल रही है, तो वो जो रेंज है वो ऑलरेडी 2000 का रेंज डाउन साइड में, अप साइड का रेंज 2040, ये चालीस डॉलर के बीच में ही लगभग लगभग लंबा समय बिता चुका है। और इस कंसोलिडेशन जोन को मेरे हिसाब से जिस दिन ये ब्रेकआउट करेगा तो कम से कम आराम से 40-50 पॉइंट की रैली अप साइड में ईजिली देखने को मिलेगी। तो गोल्ड के ऊपर मैंने कंप्लीट जानकारी मैंने यहाँ पे बताने की कोशिश किया, साथ में साथ मैंने यहाँ पे डॉलर्स का भी एनालिसिस किया। डॉलर्स में ट्रेड करना है तो one of the best platform है ऑक्टापेक्स, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बिल्कुल अकाउंट ओपन कर लीजिए, विद इन फाइव मिनट्स के अंदर अकाउंट किया तो ओपन हो जाता है। और साथ में साथ लाइव सपोर्ट चाहिए तो आप मुझे nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। तो मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।